दोस्तों, कोटक बैंक एप्लीकेशन आप यूज करते हो और इसमें आपको क्यूआर कोड स्कैन करके जो है पेमेंट करना है, तो उसके लिए क्या प्रोसेस है ये बताने वाला हूँ। सबसे पहले एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद MPIN से या फिर फिंगरप्रिंट से जो है आप यहाँ पे लॉगिन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो। जैसे ही एप्लीकेशन दोस्तों कंप्लीटली स्टार्ट हो जाएगा तो इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देखने मिलता है। अब होम पेज पे आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहीं पे आपको पे एंड ट्रांसफर का ऑप्शन मिलता है। अब स्कैन एनी क्यूआर का ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो या फिर ट्रांसफर मनी के ऊपर अगर आप जाते हो तो वहां पे भी आपको स्कैन एनी क्यूआर का ऑप्शन विजिबल हो जाता है। सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़े समय में स्क्रीन के ऊपर आपको scanner का ऑप्शन मिलता है। तो ये जो पर्टिकुलर एरिया अभी जो आपको ब्लैक विजिबल हो रहा है, यहाँ पे आपको क्यूआर कोड स्कैन करना है। तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको एप्लीकेशन के अंदर कोई भी क्यूआर कोड नहीं मिलता है, आप बस कोटक एप्लीकेशन से दूसरा क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको प्रोसेस दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आप एक क्यूआर कोड देख सकते हो। अब मैं इस पर्टिकुलर क्यूआर कोड को जो है कोटक एप्लीकेशन से स्कैन करूंगा। दोस्तों क्यूआर कोड कंप्लीटली स्कैन होने के बाद सामने वाले के जो अकाउंट डिटेल्स है हमें इस तरीके से विजिबल हो जाएंगे। नाम आप चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करना है, रिमार्क एंटर करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जल्दी से कर देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अभी मैं जो है यहाँ पे 500 ट्रांसफर करके दिखा देता हूँ। रिमार्क में मैं यहाँ पे टेस्ट मेंशन कर देता हूँ क्योंकि टेस्टिंग के लिए दिखा रहे हैं। सारी चीजें होने के बाद यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। एक बार सारे डिटेल्स कंफर्म करने हैं और कंफर्म एंड पे के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो चुका है। कुछ कुछ केसेस में जो है यहाँ पे आपको MPIN आपका पूछा जाएगा पेमेंट कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में ही MPIN एंटर किया था तो कभी-कभी नहीं पूछता है। तो दोस्तों ये सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको कोटक बैंक एप्लीकेशन से क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।